Hello everyone, welcome back again बेटा। तो आज हम डिस्कस करने वाले हैं वर्कशीट नंबर 37। रोमन न्यूमरल्स आपने पढ़ने हैं। सबसे पहले आप इनको पढ़ोगे, फर्स्ट को कैसे लिखते हैं, सेकंड को, थर्ड को, ऐसे 50, 100, 500, 1000, ये आपने याद रखने हैं, ठीक है। आगे देखो, इसने एक कंडीशन दी है, if a symbol is repeated its value is added as many times as it occurs. It means कि, कि अगर किसी सिंबल को सिंबल को रिपीट करें, जैसे इसको मैंने रिपीट किया, ये वन और ये वन, तो वन प्लस वन कितना हो गया, टू, ठीक है। रिपीट हो रहा है तो प्लस ऐड होते चले जाएंगे। A symbol is not repeated more than three times but the symbol V L and D N never repeated. किसी भी सिंबल को हम तीन से ज़्यादा बार रिपीट नहीं कर सकते, लेकिन जो आपका वी एल और डी है वो कभी भी रिपीट होते ही नहीं, उनको आप दोबारा से लिख ही नहीं सकते, ठीक है। अब आ जाओ, if a symbol of smaller value is written to right of the symbol its value added. अगर कोई सिंबल छोटा है, जैसे ये लिख दिया, तो ये वाली वैल्यू इसमें प्लस हो जाएगी, ठीक है। ये पहले लिख दी इससे, तो ये क्या हो जाएगी, माइनस हो जाएगी, ठीक है। देखो जैसे फर्स्ट दिया हुआ फाइव, फाइव को कैसे लिखते हो बेटा, ऐसे, ठीक है। ट्वेंटी एट को कैसे लिखोगे, ten ten, twenty, twenty five, twenty six, twenty seven, twenty eight, this is your twenty eight. Hundred को कैसे लिखोगे बेटे, सी। हंड्रेड को कैसे लिखोगे, तो हंड्रेड को कैसे लिखोगे बेटा, सी, ठीक है। और सेवेंटी टू को कैसे लिखोगे, एल एक्स, ये हो गया fifty, sixty, seventy, seventy one, seventy two, तो ये आपका आंसर, ठीक है। तो ये थी आपकी worksheet number thirty seven. I hope it is clear to everyone and if you like it then please please like, subscribe, share करना मत भूलिएगा। Thank you so much.